आखिरकार kolkata के आरजीकर अस्पताल के डॉक्टर्स ने अपनी हड़ताल खत्म कर दी है। kolkata में ट्रेनी डॉक्टर के साथ रेप और हत्या के बाद से सुरक्षा और इंसाफ की मांग को लेकर महीने भर से जो हड़ताल चल रही थी वो खत्म हो चुकी है। डॉक्टर काम पर वापस लौटने को अब तैयार हैं। जूनियर डॉक्टरों और पश्चिम बंगाल सरकार के बीच चल रही बातचीत फाइनली सफल हुई। पश्चिम बंगाल जूनियर डॉक्टर्स मोर्चा ने कल अपनी हड़ताल वापस लेने का फैसला किया है। जूनियर डॉक्टर शनिवार यानी कि इक्कीस सितंबर से काम पर वापस लौटेंगे। अभी तक ये जानकारी मिल रही है कि आपातकालीन सेवाएं फिर से शुरू होंगी, लेकिन O P D सेवाएं फिलहाल निलंबित रहेंगी। kolkata में स्वास्थ्य शिक्षा मुख्यालय के सामने जारी धरना भले ही कल से खत्म हो जाएगा, लेकिन कल जूनियर डॉक्टर शाश्वत भवन से सी बी आई मुख्यालय सी जी ओ कॉम्प्लेक्स तक विरोध रैली भी निकालेंगे। इससे पहले भी कई बार गतिरोध खत्म करने की कोशिश हुई, लेकिन वो कामयाब नहीं हुई। डॉक्टर्स की पांच मुख्य मांगों की अगर बात करें तो उसमें आरजीकर कांड के दोषियों को सजा, अस्पताल में पूर्व प्रिंसिपल sandip ghosh के खिलाफ सख्त कार्रवाई और स्वास्थ्य सचिव, स्वास्थ्य निदेशक, स्वास्थ्य और चिकित्सा निदेशक को पद से हटाना, kolkata पुलिस आयुक्त को पद से हटाना और kolkata पुलिस के डी सी और डी सी सेंट्रल के खिलाफ दंडात्मक कार्रवाई, सरकारी अस्पतालों में सुरक्षा व्यवस्था को पुख्ता करने के साथ साथ सरकारी अस्पतालों में धमकी की संस्कृति को खत्म करना। इस पूरे विरोध प्रदर्शन के दौरान एक दौर ऐसा भी आया कि mamata banerjee ने सचिवालय में शीर्ष अधिकारियों के साथ बैठक कर जूनियर डॉक्टरों का घंटों इंतजार किया। बाद में डॉक्टरों के नहीं आने पर बाद में माफी मांगी। एक बार तो यहां तक हो गया कि ये तक कह दिया कि वो लोगों के हित में इस्तीफा देने को तैयार हैं। सी एम ने इस बात का भी हवाला दिया था कि हड़ताल के कारण सत्ताईस लोगों की जान चली गई और सात लाख मरीज पीड़ित हैं।